अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इसको दबाने से मेरी आने वाली हर लेटेस्ट रेसिपीज़ सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाने जा रहे हैं Street style pav bhaji. तो Pav bhaji बनाने के लिए मैंने चार टेबल स्पून बटर लिया है। टू टेबल स्पून मैंने अभी डाला है इसमें बटर, बाकी के टू टेबल स्पून हम बाद में यूज़ करेंगे। और मैंने इसमें थोड़ा सा वन टेबल स्पून ऑयल भी डाला है ताकि बटर हमारा जले ना। तो बटर गरम होने के बाद मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज डाली है बारीक चॉप करके। वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन को अच्छी तरह से हमें भून लेना है और प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ सॉफ्ट सॉफ्ट कर लेना है उसको। ये एक मीडियम साइज़ की मैंने शिमला मिर्च ली है, उसको बारीक चॉप कर लिया है चॉपर में। थोड़ा सा हम इसको भून लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो शिमला मिर्च हमारी सॉफ्ट हो गई है। एक मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है, उसको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो टमाटो प्यूरी ले लें। मसालों में मैंने वन टीस्पून लहसुन और प्याज का मसाला लिया है। आप चाहे तो लहसुन की चटनी भी डाल सकते हैं, इससे अच्छा फ्लेवर आ जाएगा Pav bhaji में। टू टेबल स्पून Pav bhaji मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी, टू टेबल स्पून कश्मीरी मिर्ची, इसको डालने से कलर अच्छा आएगा। वन टीस्पून आमचूर पाउडर और वन टीस्पून सॉल्ट लिया है। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। मसालों को भून लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें ताकि मसाले हमारे जले ना, और इसको भून लेंगे हम। तो मसाले हमारे भून चुके हैं अच्छी तरह से। ये मैंने दो बड़े साइज़ के लार्ज पोटैटो उसको बॉईल कर लिया था, बॉईल करके इसमें डाल दिया है मैंने। और ये हरी मटर है एक कप, इसको भी मैंने बॉईल कर लिया है। आप अपनी मनपसंद वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं, फूल गोभी भी डाल सकते हैं, गाजर, और या फिर आप वो भी डाल सकते हैं इसमें शलजम, जो आपको पसंद है आप वो सब्ज़ियाँ इसमें डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ मटर, आलू और कैप्सिकम लिए हैं। तो मसालों को हम मैशर से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। जितना अच्छा आप मैश करोगे सब्जियों को उतनी ही अच्छी आपकी Pav bhaji बनेगी। बिल्कुल भी उसमें पता नहीं चलना चाहिए कि आपने क्या डाला है, ना मटर दिखनी चाहिए ना आलू दिखना चाहिए। इस तरीके से आपको मैशर से मैश कर लेना है। थोड़ी थोड़ी देर आप इसको पकाइए पाँच मिनट के लिए और फिर मैश करते जाइए इस तरीके से।
अब इसमें हम पानी डाल देंगे। आपको जितनी ठीक या जितनी पतली चाहिए Pav bhaji, उस हिसाब से आप पानी डालिए इसमें। बिल्कुल हम स्ट्रीट स्टाइल बना रहे हैं। स्ट्रीट स्टाइल में जो Pav bhaji बनाई जाती है उसमें लहसुन और प्याज का जो मसाला होता है वो डाला जाता है, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने एवरेस्ट का लिया है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसको कवर करके 10 मिनट पकाया है मैंने। तो ये देखिए Pav bhaji हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। कटे हुए हरे धनिए डालेंगे थोड़े। और हरे धनिए को मिक्स कर लेंगे Pav bhaji में। इसका बहुत ही अच्छा कलर आया है, कैमरे में आपको दिख नहीं रहा होगा, बट बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी हमारी Pav bhaji बनी थी ये। और कलर भी बहुत अच्छा लाल आया था इसका। तो मैंने वन टू टेबल स्पून जो बटर बचाया था वो मैंने अभी डाला है। जितना आप बटर डालोगे Pav bhaji में उतनी ही टेस्टी आपकी Pav bhaji बनेगी। तो ये हमारी बनकर रेडी है। हम हमारे पाव को सेक लेते हैं। पाव सेकने के लिए मैंने पैन ले लिया है। पैन में मैं वन टीस्पून बटर डाल रही हूँ। इसमें थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया डाला है मैंने। आप चाहे तो इस वक्त कश्मीरी मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे रेड कलर आ जाएगा पाव पर, बट मैंने नहीं डाला है। मैंने सिर्फ बटर और हरा धनिया डाला है। और पाव को आप कट कर लीजिए नाइफ़ से और इस तरीके से सेक लीजिए। तो पाव हमारा सिक चुका है अच्छी तरह से। हम डिश आउट कर लेते हैं Pav bhaji को। तो perfect street style pav bhaji हमारी बनकर रेडी है। इसे बनाना बहुत ही इजी है, वो तो आपने देखा ही है। और खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है, इनफैक्ट सबकी फेवरेट होती है Pav bhaji. तो ऊपर से आप बटर डाल दीजिए और इसको सर्व कीजिए नींबू प्याज के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें।